पौड़ी बारहवीं। मन्ने की गत कही न जाए, जे को कह पिछे पछताए, कागद कलम न लिखणहार, मन्ने का बह करन विचार, ऐसा नाम निरंजन होए, जे को मन जाने मन कोए। सरलार्थ। सुनिए कि चार पौड़ियों में गुरु साहब नाम के अंतर्मुख अभ्यास द्वारा होने वाले अद्भुत लाभ का वर्णन कराए हैं। मन्ने की पौड़ियों में आप आत्मा को नाम में एक रूप कर देने के अलौकिक गुण बयान कर रहे हैं। आप कहते हैं, नाम का जाप करने वाले साधक की अवस्था कहने सुनने से परे है। जो कोई ऐसे नाम के रसिया की अवस्था बयान करने का यत्न करेगा, उसको इसमें सफलता नहीं मिलेगी, बल्कि उसको पछताना पड़ेगा। संसार में न कोई ऐसा कागज है जिस पर नाम के रंग में रंगे महापुरुष की पूरी महिमा लिखी जा सकती हो, न ही संसार में ऐसी कलम है जो उसकी पूरी महिमा लिख सकती हो, और न ही कोई ऐसा लेखक है जो पूरी तरह से वह महिमा लिख सकता हो। एक नहीं, अनेक व्यक्ति भी इकट्ठे बैठकर ऐसे पूर्ण पुरुष की आध्यात्मिक अवस्था के बारे में विचार करके उसका वर्णन नहीं कर सकते, क्योंकि उसकी अवस्था विचार और वर्णन से परे है। परमात्मा का नाम उसकी तरह निर्मल और माया रहित है, पर इस बात का ज्ञान उस विरले प्राणी को ही होता है जो नाम में समा कर नाम का रूप हो जाता है। व्याख्या। मन्ने की गत कही न जाए, जाने मन कोय। यहां मन्ने से भाव सोचना, विचार करना या मानना ना होकर सुरत को नाम में अभेद करना है। गुरु साहब कहते हैं कि आत्मा को नाम में लीन कर देने की अवस्था अकथ है। नाम निरंजन का रूप है, निरंजन अकथ है और नाम में समाकर नाम का रूप हो चुके व्यक्ति की अवस्था भी अकथ है। आप कहते हैं कि यदि कोई इस अवस्था का वर्णन करने की कोशिश करेगा तो उसे पछताना पड़ेगा, क्योंकि वह अवस्था कहने और सुनने से परे है। संसार में न ऐसी कलम है जो उस अवस्था का बयान कर सके, न ऐसा कागज है जिस पर उस अवस्था का वर्णन किया जा सके, और न ही कोई ऐसा लेखक है जो अपनी बुद्धि या दूसरों से विचार विमर्श करके उस अवस्था का वर्णन कर सकता हो। परमात्मा का नाम प्रभु की तरह माया रहित है।
उसमें ऐसी अपार सामर्थ्य है कि जो भी मन को उसमें लीन कर देता है, नाम उसमें अनंत गुण भर देता है।